रगबीर सिंग बीर्दा विशा है सुख जद इनसान दे सुबा दी प्रताल किती जाए तम मालूम होएगा के सुबा दा खुद गर्ज है करतार ने दी फित्रत दी तैज खुद गर्जी जन स्वारत रख्या है इक गल होर देखे जाएगी के इनसान दे गर्ज जिस पासियों पूरी होवे उस पासे नूँ पसंद है जिस पासियों एदी गर्ज पूरी ना होवे उस पासे वलनों बेपरवाई करेगा इंसान दे सुबाचे खोर बुनियादी असूल है के दी हर गर्जदा मनोरत सुख है दूसरे अखरांच इंसान दा सुबाचे सुख लब्बने ति जिस पासे उन सुख लब्बन उस पासे नूं चंगा समझना इति हास दस्त है के इंसाना दी बौगिंती ने शुरू तो सुख नू बार दे पदार्थां चो लब्बन दी कोशिश कीती है एदी सरीर नूं पालन खुराग पैदा करन स्परवार काइम करन मकान कोठियां किले बनाण ता अंदौलत जोडन दी कोशिश सिद्ध कर दी है के इने मुड़तों सुख इना बार दियां चीजांच समझा ते इना चीजांच नूं हासल करन दी कोशिश विच जीवन बतीत क इतिहासे गलवी सिद्ध कर दाए कि अज तक कोई ऐसा इंसान नहीं होया जिने सुख नूं बार दी पदार्थां चू लब के आख्या होए कि मैनू पूरन सुख मिल गया हून होर किसे चीज दी लोड नहीं रही ऐसे इंसान ता बहुत होई है जिना पास बार दी पदार थ इनने सी केना दे जीवन चो वर्तिया कदीना मुकदे परुना ने अपनी जुबानी एक कदीनी आख्या के सानुहोर पदार्थां दी लोड नहीं असी पूरन सुख ही हो गया है इस शिरेणी चो बड़े राजे महराजे पातशात नाड जो ब्यंत हो चुके हन शामल कीते ज जा सकते हैं इन्ज ताम तोरते हुंदा रहे हैं के जियों जो इनसान पास बारदे पदारत वदे त्यों त्यों इस दियां खाइशां वदे त्यों त्यों इह होर बेसं तोखा होया पर इतिहास ने अज तक ऐसा आदमी भी पैदा नहीं कीता जिसने बारदे पदारत हासल क कि मैंनु होर लोड नहीं रहें, मैं पूरन सुखी हो गया। इस तो एक असूल साबत हुन्द है कि वो एक बाहर दे पदारतांच इंसान नू पूरन सुखी बनाओडी शक्ती नहीं। बार दे सुख आजी तोर ते ता इंसान नू सुखी बनाओडे हैं, पर वो इनानू पोख के फिर पोखा फिर अस संतुष्ट ही रहन दैं। एक गल अटल रहेगी कि संसार दे पदारता नू पोखदा पोखदा इंसान खुद खतम हो जान दैं। पर उदी तरिश्टा खतम नहीं हुन्दी। चाली पंजास साल तक बड़ी मेनत नाल बार दे पदारत कठे करके इंसान समय दै के शायद वो अग्ये नू सुखे जीवन बतीत कर सके। पर उदी हेरसु पूरी ने हुन दी क्योंकि उमर दे वदन आल इंसान दीयां स्चरीरक शक्तियां कटन लग जान्दी हैं। बल कट जान्दै, दंध काम करनों ज्वाब दिन्दै, अखाँ दी जोद कर जान्दै। अखीर मौत आके इंसान दियां सब उमीद्धां दे ना कदी पिछे इंसाननों पूरन सुखी बना सके है, ना अगे नूं पूरे सुखी बना उन्दी आस दिवा सकती है। कार्च रहके जिकर स्रीर किसे हाद तक सुखी हो जाए। तावी जद तक आत्मा नूं खुराक ना मिले, उस सदा असन तुष्ट रहेगी। आत्मा दी खुराक इखलाक, प्रेम, बंदगी, पजन, सिम्रन ते ग्यान है। इसले इंसाननों पूरे तौरते सुखी होन ले। सरीर दियां जरूरताँ पूरियां करन दे नाल नाल, आत्मा दी खुराक, रू दी गिजावी हासल करनी जरूरी है। गुरुग्रन साब जी दी सिख्या इंसाननों पूरन सुखी बनौन वास्ते, बार पट करन दी बजाए, अपने अंदर सुखां दे सागर, अकाल पुरक नों लबण मिलन ते समझण वास्ते परेर दिया। गुरुग्रन साब दी सिख्या अनुसार जीकर इंसान नेक ती आत्मक जीवन बतीत करन लग जाए, तो नों अंदरों सुखां दाख जाना मिल जानुते, बार दे दुनियावी ते स्रीरक सुख वी अगे पिछे फिरन ल उठतावै, सेतन हर सेवाते पावै, कोट अनंद जै हर गुन गाही। गुर्मक दिया वस्ता इत्थों तक पक दीते पूरण हुन दिया, कि गुर्मक दा हर फुरना, हर ख्याल, वैगरुदिया पार शक्ति पूरा करना, अपनी परसनता समझ दिया। जै जै काज किरत सेवक की तहा तहा उठतावै, या जो जो कहे ठाकुर्पै सेवक ततकाल हुए आवै। गुर्मक दो अखीर जो अंदर ला ते बार दा आत्मिक ते संसार्क सुख प्रापत हुन दै, कि उदी सब तृष्णा, सब दुख, सब पठकना खतम हो जान दिया, तिसकी तृष्णा, पू सब उतर है, जो हर नाम त्याव है, या सब दुख पुख रोग गए हर सेवक के, सब जन के बंदन तोड़ी है, तन्वाग।